स्वागत है दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं दुनिया के सबसे मिस्टीरियस temples के बारे में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, जिसमें सबसे पहला मंदिर आता है Jagannath temple. ये मंदिर Odisha Puri में है। जगन्नाथ मंदिर सिर्फ Rath Yatra के लिए ही फेमस नहीं है, बल्कि मंदिर से जुड़े मिस्टीरियस चीजों के लिए भी फेमस है। india में इस रहस्यमय मंदिर को विपरीत मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। मंदिर के ऊपर लगा झंडा हवा के विपरीत दिशा में लहराता नजर आता है और यहाँ तक कि मंदिर का पुजारी रोजाना झंडे को बदलने के लिए 20 फीट ऊंचा जाते हैं, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अगर एक दिन के लिए भी अनुष्ठान नहीं होता है तो मंदिर 18 साल तक के लिए बंद रहेगा। जगन्नाथ मंदिर में जहां सुबह की हवा जमीन से आती है और शाम हवा समुंदर से आती है। ये भी कहा जाता है कि मंदिर के ऊपर कोई पक्षी नहीं मंडराते हैं और इस मंदिर में दिन के किसी भी समय कोई छाया नहीं होती। एक बार जब आप मंदिर के अंदर होते हैं तो किनारे पर होने के बावजूद आप लहरों की आवाज नहीं सुन सकते। और सबसे चमत्कार की बात तो ये है कि कई मिट्टी के बर्तनों में खाना पकाया जाता है। एक के ऊपर एक रखने के बावजूद उसका जो बर्तन सबसे ऊपर होता है उसी बर्तन का खाना सबसे पहले पक के तैयार होता है, which is truly a miracle, right. Padmanabhaswamy temple दुनिया में सबसे अमीर मंदिर माना जाता है। केरला के तिरुवनंतपुरम मंदिर में, जिसे 22 मिलियन डॉलर की तिजोरी है, जिसे एक बार सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर खोला गया था। सात में से छह रूम अनुरोध पर खोले गए थे और अनुमानित गहनों के गणन कई मिलियन डॉलर के थे। बिना कुंडी या वोल्ट वाला सातवां चैम्बर गुप्त है कि इसमें कई टन खजाना है जो अंधा है। ऐसा अनुमान है कि पूरा कक्ष सोने से बना है। इस गुप्त कक्ष का दरवाजा बहुत मंत्रों चक्रों से के साथ ही खोला जा सकता है और इसीलिए ये एक रहस्य बना हुआ है। ऐसा माना जाता है कि अगर दरवाजा खोल दिया गया तो इससे तबाही हो सकती है और शायद इसके बाद आपको समझ ही गए होंगे कि india को सोने की चिड़िया क्यों बोलते हैं। Temple, यदि आप एक कृष्ण प्रेमी हैं तो वृंदावन के इस मंदिर ने आपको जरूर आकर्षित किया होगा। बोला जाता है वहां के माहौल शुरू होते हुए केस्तरा पेड़ों से घिरा हुआ है जो शुष्क केस्तरा के बावजूद हरे हैं। पेड़ ज्यादा ऊंचे नहीं होते हैं और एक दूसरे के साथ हस्तक्षेप कर रहे होते हैं। इन पेड़ों के तने और ज्यादा खोखले होते हैं जो वह अपने आप में बहुत अजीब है। ये केस्तरा बकबका करने वाले बंदरों से घिरा हुआ है। हालांकि सूर्यास्त के बाद ये निधिवन छोड़ देते हैं। यहाँ ये माना जाता है कि भगवान कृष्ण हर शाम अपनी गोपियों के साथ प्रेम की रासलीला करने के लिए आते हैं। हर शाम पुजारी मंदिर में कुछ प्रसाद छोड़ जाता है और सुबह वो बिखरे हुए मिलते हैं। निधिवन की पावन भूमि के कण कण में भगवान श्री कृष्ण की उपस्थिति। अगला मंदिर है स्तंभेश्वर महादेव मंदिर। वडोदरा के करीब स्तंभेश्वर मंदिर लुप्त होने और उभरने के लिए अपने रहस्य के लिए जाना जाता है। भगवान शिव को समर्पित अरब सागर के तट पर स्थित स्तंभेश्वर महादेव मंदिर में केवल उस समय जाया जा सकता है जब ज्वार कम होता है।
ये देखा गया है कि उच्च ज्वार के दौरान मंदिर पूरी तरह से समुद्र द्वारा निगल लिया जाता है जब तक पानी कम नहीं होता है। ये अजीब है कि कैसे मंदिर कुछ ही घंटों बाद फिर से प्रकट होता है। आपको भारत में इस मंदिर के दर्शन करने होगी जहां उसके रहस्य से पर्दा उठना अभी बाकी है। अगला मंदिर है Kamakhya Devi temple. Menstruation in India is treated as a taboo. हालांकि आसाम में कामाख्या देवी मंदिर रेयर शक्ति पीठों में से एक है। वेजाइना के आकार के पत्थर की पूजा की जाती है जिसे शक्ति का एक अंग माना जाता है, जो तब गिर गया था जब शिव जी ने उनकी लाश को चारों ओर ले जा रहे थे। दुख में मासिक धर्म वाली देवी का सबसे पुराना और रहस्यमय मंदिरों में से एक है, जहां भक्तों का मानना है कि हर साल जून के महीने में देवी का खून बहता है। पवित्रता बनाए रखने के लिए उनके ब्लीडिंग साइकिल को ना देखने के लिए मंदिर कुछ दिनों के लिए बंद रहता है। इन तीन दिनों के दौरान मंदिर के भूमिगत जलाशय का पानी पूरी तरह से लाल हो जाता है, जो अपने आप में काफी अजीब बात है। ऐसा होने पर कोई साइंटिफिक तर्क लागू नहीं होता और इसीलिए भारत में भक्त भगवान के चमत्कारों में अधिक विश्वास रखते हैं।